What the tech is going on friends मेरा नाम है Wiki Indecoder के तरफ से और आज के वीडियो में मैं दिखाने जान रहा हूँ Google आलो के फीचर्स के बारे में तो Google ने इस साल आयो 2016 में ये एप लॉंच किया था लेकिन बहुत टाइम लग गया इसको फाइनली ऑफिशली रिलीज होने में फाइनली अब ये एप लॉंच हो चुका है और आप प्ले स्टोर से अभी इंस्टॉल कर सकते है परहबस ये WhatsApp को बीट करने वाला ये फीचर्स आप देखिए सबसे पहले तो आपको इसको आपके फोन नमर से इसको रेजिस्टर करना परेगा और ये आपके गूगल अकाउंट के साथ सिंक हो जाएगा यहाँ पर आप सबसे पहले देख सकते हैं गूगल एसिस्टेंट का एक option ये आपका परसनल एसिस्टेंट के तरह काम करेगा जैसे कि आप देखी सकता है अगर मैं वेदर के बारे में पूछू तो यह मेरत देखा रहा है और मुझे क्या अम्बेल लेन चाहिए या नहीं लेन चाहिए यह दिखाता है और अगर आप आसपास के रिस्टेंट को सर्च करना चाहते तो वism ये सर्च कर सकता है तो वहर आर ये बहुत पावर्फुल एसिस्टेंट है अब अगर चैट के बारे में बात करें तो आप regular emojis तो हर वक्त देखी सकते है और message के speed के बारे में बात करें तो मुझे ऐसा लगा कि यह WhatsApp से थोड़ा सा slow है और यहाँ पर आप sticker भी add कर सकते है और यहाँ पर से आप चाहे तो extra sticker pack download भी कर सकते है और यहाँ पर फिरा list थोड़ा सा कम है लेकिन आने वाले time में यह बहुत ही बढ़ने वाला है मैं अभी आपको guarantee दे सकता हूँ और जो सबसे बड़ा plus point है इस app का वो है smart reply जैसे कि आप देखी सकते है यह message इसको परके smart reply smart suggestion आपको देता है तो आपको type करने की कोई जरुवत नहीं आप बस option को press कर सकते है आपके mood के मुताबित और यह send हो जाएगा तो बहुत ही new concept है और बहुत ही innovation मुझे इसमें दिखा करता है तो message automatically delete हो जाता है चाहे आप sender के लिए हो या receiver के लिए हो जैसे कि आप देखी सकते है यह message particular time के बाद delete हो जा रहे है और आप चाहे तो इस time limit को एक मिनिट से एक घंडे तक set कर सकते है लेकिन incognito chat में आप personal assistant या फिर smart reply ऐसे features यूज नहीं कर सकते है और एक बात यह है कि यह सारे messages end to end encrypted है यानि कि आपके message बिलकुल safe है hack होने की कोई चींता नहीं है और आप बड़ी आसानी से अब इसका मजा ले सकते है तो क्या यह WhatsApp को beat करेगा यह अभी बताना मुश्किल है क्योंकि मैं इसको लेके और भी कुछ test करने वाला हूँ और अगर इसके और भी मिलते हैं अगरे वीडियो में peace